आज हम लोग छोटे बच्चों के लिए जोड बनाना सिख रहे हैं मैं उनके लिए आज ये वीडियो बनाने जाए रहा हूँ ताकि उन्हें जोड بنाने में आसानी हो जो भी इस्चैनल पर नएं आएं हैं और इस्चैनल का भी तर सब्सक्राइब नहीं किये हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक भी करेंगे और दोस्तों के साथ शेर भी करें तो आज के कलास में हम लोग जोड बनाना सिखेंगे यानि छोटे बच्चे जो जोड बनाने सिख रहे हैं उनके लिए ये कलास है तो बच्चों तियार हो जाओ आज हम लोग सिखने वाले हैं जोड बनाना वो भी आसान तरीके से ये है 42 प्लस 35 यानि 42 अब प्लस 35 ठीक है क्या करेंगे इसमें सबसे पहले आप दोनों नमबर को अलग अलग तोड़ सकते हैं जिसे 42 है तो हो जाएगा 40 प्लस 2 हो गया 42 42 यानि 40 प्लस 2 और 35 यानि 30 प्लस 5 देखिए मैंने दोनों नमबर को तोड़ दिया थेटरास कर दिया 42 को 40 प्लस 2 बना दिया और 35 को 30 प्लस 5 बना दिया अब इसमें से दो नमबर जिसमें 0 लगावा है जिससे 40 और 30 यह एक ग्रूप का है इसलिए इसको आगेर कर दिजिए 40 प्लस 30 ठीक और यह जो एक डिजिट का जो नमबर बचावा है दो और 5 यानि 2 और 5 उसको अलग में ग्रूप में हम लोग जोड देंगे 2 प्लस 5 अब देखिए 40 और 30 जोड़नों में असानी होगी 4 और 3 7 और 1 0 का 1 0 लिख दीजिए हो गया 70 यानि 40 प्लस 30 प्लस 70 यानि 40 और 30 को जोड दीजिए किनाया 70 और इधर 5 और 2 को जोड देते हैं यानि 5 और 2 प्लस करते हैं किनायगा 7 और यह दोनों को अगर प्लस करेंगे तो यह 70 है यह 7 है तो हमारा आंसर आजएगा 77 तो यह हमारा आज का आंसर हो गया यानि पहला कोशन का आंसर हो गया 77 हम यही जोड को फिर से बनाने वाले हैं लेकिन अब तीन नमबर के साथ 33, 82 और 24 तरीका वही यूज़ करेंगे जो अभी हमने बताया ठीक है आप लोग ध्यान दीजिए 33 है तो हम क्या लिखेंगे 30 प्लस क्या लिखेंगे 33 क्योंकि यह नमबर क्या है 33 ठीक है चले अगला नमबर देखते क्या है 82 तो 82 को हम लोग कैसे लिखेंगे 82 को लिखेंगे 80 प्लस 2 यह नहीं लिखेंगे 80 प्लस 2 और लास्ट नमबर जो है वो क्या है 24 यानि 20 प्लस 4 ठीक है यह पहला स्टेप में लोग यह करते है अब क्या करेंगे तो जिसपे 0 लगावा यानि 30, 80 और 20 इसको एक तरफ कर लेते हैं 30 प्लस 80 प्लस 20 देखिए सब नमबर को एक तरफ कर दियें अब जो एक नमबर का नमबर बचा है संख्या का जो एक संख्या का जो नमबर बचा हुआ है जैसे 3, 1 डिजिट का नमबर, 2, 3, 2 और 4 इसको अलग में एक ग्रूप में हम लोग जोड देंगे 3 प्लस 2 प्लस 4 अब इधर में खाले नमबर को जोड़े है 0 जोने को जोड़े नहीं है सिर्फ नमबर को जोड़े है 8, 2, 10 और 3, 13 चले 13 लिख दिए एक 0 लगा दिए यह हो गया जोड़ दिए यह प्लस हो गया 8 और 2, 10 और 3, 13 सब में 0 लगा हो था एक 0 लगा दिए यह आया 130 प्लस अब इसको प्लस कर देते है तो 3, 2, 5, 4, 9 तो क्या है गया 130 और 9 हो जागा 139 क्या हो जागा 139 तो यह इसका अंसर तूर का अंसर होगा 139 तो इस तरह से स्टुडेंट आप भी अलग-अलग नमबरों को जोड़ सकते हैं आप इसी तरह प्रयास करें, ट्राइ करें, कोसिस करें जाद जाद इसी तरह नमबरों को जोड़ने के कोसिस करें आप जोड़ सीख जाएंगे बहुत आसान तरीकी से ठीक है? स्टुडेंट आसा है, आपको यह वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो समझ में भी आए गई है अगर वीडियो अच्छी लगी है, तो वीडियो को लाइक करें, चेनल को सब्सक्राइब करें, और दोस्तों को साथ सेर भी करें मिलते हैं अगले वीडियो में, कुछ नया सीखेंगे, तब तक के लिए गुडबाई and टेक केर